Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है sertraline और Fluvoxamine, जो कि एंटी डिप्रेसेंट एजेंट्स हैं और हमारे pharmaceutical chemistry diploma in pharmacy first year new syllabus में हमें देखने को मिलते हैं। इस वीडियो में हम इन दोनों एजेंट्स की chemistry, structure, nomenclature, properties, uses, formulation, storage, brand name इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे sertraline की, जो कि एक एंटी डिप्रेसेंट एजेंट है और इसकी chemistry, structure और nomenclature की बात करें तो sertraline जो है वो एक टेट्रालिन डेरिवेटिव होता है। What is tetralin? Tetralin को हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि ये एक बाईसाइक्लिक हाइड्रोकार्बन रिंग सिस्टम है, आ, बिल्कुल नेप्थलीन जैसा। बस ये कहना है कि वो दोनों ही जो बेंजीन होंगी वो कहाँ पे होंगी, ऑर्थो फ्यूज होंगी, ऑर्थो पोजीशन पे फ्यूज होंगी। अगर हम लोग टेट्रालिन को देखें तो एक और ख़ास बात यहाँ देखने को मिलती है कि टेट्रालिन में से एक बेंजीन रिंग पर जितने भी डबल बॉन्ड्स हैं उन सभी को हटा करके वहाँ पर, अ, चारों कार्बन्स के ऊपर एक एक हाइड्रोजन जोड़ देते हैं। इसीलिए टेट्रालिन को एक्चुअली हम कह सकते हैं कि ये एक one two three four tetrahydro naphthalene होती है। नैप्थलीन का structure, आइए इसको structure से देखते हैं तो और क्लियर हो जाएगा आपको ये बात। देखिए ये हो गई एक बेंजीन रिंग और ये दूसरी बेंजीन रिंग जब ऑर्थो पोजीशंस पे फ्यूज होती हैं और यहाँ पर भी क्या होता है, हमारा डबल बॉन्ड होता है वन टू और थ्री फोर पे भी, तो उसे हम क्या कहते हैं, नैप्थलीन कहते हैं। लेकिन पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे इन चारों जगहों पर एक एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन जोड़ने से यहाँ पे जो डबल बॉन्ड है वो क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। और अब इसी को हम कहेंगे वन टू थ्री फोर, पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे चारों जगहों पर टेट्रा मतलब चार, हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन जोड़ दिए गए हैं नैप्थलीन में। तो ये जो structure बन रहा है, ये जो मॉइटी बन रही है, बाकी सब चीज़ें भूल जाइए जो लगा हुआ है, ये जो बीच की मॉइटी आपको दिखाई दे रही है, this is known as tetralin और इसी को हम लोग वन टू थ्री फोर tetrahydronaphthalene भी बोलते हैं। अब इसी जो हमारी, अ, टेट्रालिन structure है, इसी का डेरिवेटिव है हमारी सर-, अ, sertraline, और इसमें भी जो पोजीशन नंबर वन है उस पर एन मिथाइल अमीनो ग्रुप लगा हुआ है, this is N methyl amino. और इसी एन मिथाइल अमीनो के साथ जब हम लोग इस टेट्रालिन को लेते हैं तो अब इसे हम कहते हैं N methyl one two three four tetrahydro naphthalene one amine. तो इस अमीन को साथ में ले लिया और एन मिथाइल यहाँ पर ऐड कर दिया, तो ये पूरा का पूरा ये सिस्टम का नाम हो गया। नेक्स्ट, ये जो हमारा फोर्थ पोजीशन है, इसके भी एक हाइड्रोजन को हटा करके यहाँ पर हम एक और सब्स्टिट्यूशन लगा रहे हैं। ये जो सब्स्टिट्यूशन है वो है हमारा थ्री फोर डाइक्लोरोफिनाइल ग्रुप का, यानी एक बेंजीन रिंग है जिसके तीसरे और चौथे नंबर पर क्या लगे हुए हैं, क्लोरो लगे हुए हैं, इसीलिए इसे थ्री फोर डाइक्लोरोफिनाइल बोल रहे हैं। और ये हमारा कहाँ जुड़ा हुआ है, इस फोर्थ नंबर के पोजीशन पे। एक और ख़ास बात है, ये जो फर्स्ट पोजीशन है और फोर्थ पोजीशन, इन दोनों को अगर ध्यान से देखिए तो ये दोनों ही कार्बन्स जो है वो कायरल कार्बन हो जा रहे हैं। कायरल कार्बन वो कार्बन होता है जिसपे चार डिफरेंट ग्रुप्स लगे हों, एक तो ये पूरा लगा है, एक ये लगा है, एक ये लगा है, एक हाइड्रोजन लगा है।
सेम चीज़ यहाँ पर एक एन मिथाइल अमीनो ग्रुप लगा है, एक ये लगा है पूरा का पूरा, एक इधर से ये लगा है और एक ये लगा हुआ है हाइड्रोजन। तो ये भी क्या है हमारा कायरल कार्बन, और इसकी वजह से इन दोनों जगहों पर कॉन्फ़िगरेशंस आएंगी डिफरेंट डिफरेंट। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो हाइड्रोजन्स हैं वो हमारे डॉटेड लाइन से दिखाए गए हैं, मतलब कि ये बिलो the plane है, और इसलिए यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है आपको एस कॉन्फ़िगरेशन। तो ये भी याद रखना है कि पहले और चौथे नंबर पे एस कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलता है। एस कॉन्फ़िगरेशन का मतलब है जहां पर जो हमारे हाईएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप्स हैं, जहां हमको रोटेट कराते हैं तो वो एंटी क्लॉक डायरेक्शन में मूव करते हैं। तो ये क्या होते हैं एस एन आर, उसके लिए हमने पहले वीडियो अपलोड किया ऑर्गेनिक chemistry में, वहां से आप उसको देख करके और ये बात क्लियर कर सकते हैं। तो ये था सारा का सारा structure और chemistry ऑफ sertraline. अब इसी के हिसाब से अगर हम लोग चाहें तो इसका आईयूपीएसी nomenclature भी कर सकते हैं sertraline का, और इसकी जो आईयूपीएसी nomenclature है बिल्कुल इसी हिसाब से हम लोग लिखेंगे। सबसे पहले हमने जो इसका कॉन्फ़िगरेशन की बात की थी वो लिख देंगे वन एस फोर एस, इसका मतलब यही है। और अब चौथे नंबर पे क्यों जो चीज़ जुड़ी है उसको यहाँ पे लिख दीजिए फोर थ्री फोर डाइक्लोरोफिनाइल, तो चौथे नंबर पे थ्री फोर डाइक्लोरोफिनाइल जुड़ा हुआ है। फिर एन मिथाइल, एन मिथाइल हो गया, and one two three four tetrahydronaphthalene, that is tetrahydronaphthalene one amine, पहले नंबर पे एमीन। तो ये हो गया इसका आईयूपीएसी nomenclature, बिल्कुल इसी structure से बना हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं properties की। तो जो ये हमारा कंपाउंड है इसको हम लोग अगर जनरली देखें तो ये हमें सॉलिड रूप में देखने को मिलता है, क्रिस्टल्स के फॉर्म में या फिर पाउडर के फॉर्म में। क्रिस्टल्स मतलब छोटे छोटे कण के रूप में, जैसे कि नमक के कण होते हैं, चीनी के कण, वैसे क्रिस्टल्स के रूप में या पाउडर फॉर्म में हमें देखने को मिलता है। बहुत ही फाइन, बहुत ही छोटे छोटे। अब बात करते हैं कलर की, तो वाइट कलर का होता है। टेस्ट की बात करें तो स्लाइटली बिटर या बिटर टेस्ट होता है, आप इसको खाते हैं तो कड़वा लगता है आपको। मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी हाई है इसका, 245 से 246 डिग्री सेल्सियस। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो वाटर में बहुत ही आसानी से सॉल्युबल हो जाता है, इथेनॉल इत्यादि में सॉल्युबल होता है, मिथेनॉल में सॉल्युबल होता है, लेकिन थोड़ा सा लेस सॉल्युबल है आइसोप्रोपाइल अल्कोहल में। स्पेसिफिक रोटेशन की बात भी करेंगे, क्योंकि हमने कहा यहाँ पर जनरली कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिल रहा है और कॉन्फ़िगरेशन होने की वजह से इसका ऑप्टिकल रोटेशन भी दिख रहा है, लेकिन ये जो ऑप्टिकली रोटेट की बात करें तो ये हमारा डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है, ठीक है। और इसका जो रोटेशन है वो है स्पेसिफिक रोटेशन। मेथनॉल में जब इसका सोल्यूशन बना करके चेक करते हैं पोलरीमीटर से तो हमें पता चलता है it is around plus three seven thirty seven point nine degree इसका स्पेसिफिक रोटेशन जो है वो हमें देखने को मिलता है। ये भी एक काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी इसको आइडेंटिफाई करने के लिए। नेक्स्ट स्टोरेज की बात करें तो जनरली इसको हम लोग वेल क्लोज कंटेनर के अंदर रखते हैं क्योंकि ये काफ़ी स्टेबल कंपाउंड है। और टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर रखिए, रूम टेम्परेचर पे इसको रखिए और देखिए कि किसी प्रकार से कोई मॉइस्चर या लाइट जो है वो कम, हमारे काउंट के कंटेनर के अंदर ना जाए और इस कंपाउंड के साथ ना जुड़े, तो ये काफ़ी दिनों तक जो है स्टेबल रहता है और काफ़ी अच्छे से अपना काम करता है।
अब बात करते हैं uses की, तो ये जो ड्रग है हमारी, हमने स्टार्टिंग में बोला कि ये एक एंटी डिप्रेसेंट है, और जब हम लोग एंटी डिप्रेसेंट का क्लासिफिकेशन देख रहे थे तो हमने आपको बताया था कि जो सबसे मेजर क्लासिफिकेशन है वो है हमारा selective serotonin reuptake inhibitor. Serotonin एक न्यूरोट्रांसमीटर्स की तरह काम करता है, हमारे ब्रेन में सिक्रेट होता है, जो कि हमारे मूड को अच्छा बना के रखता है, हमें किसी प्रकार की चिंता परेशानी से दूर रखता है, ऐसा केमिकल है। और इसकी उप-, उपलब्धता को बढ़ाने का काम करते हैं जो ड्रग्स, उन्हीं को हम लोग सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स के रूप में जानते हैं। और ये एंटी डिप्रेसेंट के रूप में यूज होते हैं, यानी किसी व्यक्ति को अवसाद है, चिंता है, घबराहट है, तो उससे जो है वो बाहर निकालने में मदद करता है। इसीलिए ये डिप्रेशन यानी कि अवसाद, पैनिक कंडीशंस यानी कि कोई ऐसी कंडीशन जिसमें किसी व्यक्ति को भय है, उससे वो डर रहा है, डरने की वजह से वो किसी कार्य को अच्छे तरीके से नहीं कर पा रहा है, तो उससे बचाने का काम करते हैं। Obsessive compulsive disorder, what is this? Obsessive compulsive disorders का मतलब होता है कि किसी एक, अ, डर की वजह से, कोई एक भय की वजह से, या किसी एक स्थिति या किसी एक चीज़ को सोच करके कोई व्यक्ति बार-बार उसी की वजह से अपने काम को नहीं कर रहा, घबरा रहा है, डर रहा है, तो उसको हम लोग कहते हैं ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। ये भी एक प्रकार का क्या है, डिप्रेशन का ही एक पार्ट हो सकता है, या साइकोटिक, अ, डेफिनेशन, अ, क्या नाम है, डिसऑर्डर के अंतर्गत इसको हम लोग रख सकते हैं। इसके अलावा किसी व्यक्ति को किसी पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस, कहने का मतलब कोई ट्रॉमा आया, कोई घ-, अ, कोई बहुत खतरनाक चीज़ हो गई, कोई दुर्घटना हो गई उसके साथ, और उसके बाद जो है उसको स्ट्रेस हो रहा है, बार-बार उसी के बारे में सोच रहा है और डिप्रेशन में जा रहा है, तो ऐसे सभी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन में इस ड्रग का प्रयोग जो है वो किया जाता है। अब बात करते हैं फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन की, तो जनरली ये हमें sertraline टैबलेट्स के रूप में देखने को मिलती है, या फिर sertraline के हाइड्रोक्लोरिक सॉल्ट के रूप में इसकी टैबलेट्स जो है वो हमें डिफरेंट फार्माकोपियाज में देखने को मिल जाती हैं। मार्केटेड ब्रांड्स की बात करें तो डिफरेंट सारी, अ, ढेर सारी कंपनियां जो है इसको ढेर सारे नाम से बनाती हैं, लेकिन कुछ फेमस ब्रांड्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सबसे पहले हमारा सरडेप, जो कि टैबलेट के रूप में देखने को मिलता है, सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स इन्हें बनाते हैं। नेक्स्ट है हमारा इनोसर्ट, जो कि टैबलेट के रूप में आता है, इप्का लैब इसको बनाती है। नेक्स्ट सरलिफ्ट, जो कि टैबलेट के रूप में देखने को मिलता है, रनबैक्सी लेबोरेटरीज इसे बनाते हैं। नेक्स्ट is, uh, जोसर्ट, जो कि टैबलेट के रूप में ये भी आता है, सन फार्मा बनाती है। फाइजर कंपनी इस ड्रग को, uh, डॉक्सिट के नाम से टैबलेट के रूप में मार्केट में लेकर के आते हैं। इंटास फार्मास्यूटिकल्स इन्हें सर्टिमा के नाम से मार्केट में लेके आते हैं टैबलेट के रूप में, और यूनिकेम जो है वो सर्ट्रा के नाम से इसे टैबलेट के रूप में मार्केट में लेकर के आते हैं। तो ये कुछ फेमस ब्रांड्स हैं जो कि आसपास आपके मार्केट में मिल सकते हैं। नेक्स्ट डोज की बात करें तो जनरली इसका जो डोज है वो 50 एम जी पर डे तक दिया जाता है। स्टार्टिंग में थोड़ी डोज कम देते हैं, maximum dose 50 M G per day तक जो है वो किसी पेशेंट को दी जा सकती है as per the condition of the patient. अब बात करते हैं आज की हमारी दूसरी ड्रग, दूसरी जो एजेंट है उसके बारे में, that is Fluvoxamine. Fluvoxamine भी जो है एक एंटी डिप्रेसेंट एजेंट है, सेम क्लास की जैसा कि ये ड्रग था, इसका यूज़ वगैरह भी सेम ही है, बट इसके structure को अगर आप ध्यान से देखें तो बड़ा ही खास सा structure यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। इस ड्रग की खास बात यह है कि ये एक 2 अमीनो इथाइल ऑक्सीम ईथर है। क्या है? 2 अमीनो इथाइल यानी अमीनो इथाइल ग्रुप लगा होगा, ऑक्सीम होगा। ऑक्सीम क्या होता है, जब आ, क्या नाम है, कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के ऊपर OH ग्रुप लगा हो या ऑक्सीजन लगा हो तो उसको हम लोग कहते हैं ऑक्सीम, ठीक है। और इस कार्बन के ऊपर जो कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन में जो कार्बन है उस पर भी दो जो है आपको एरोमेटिक या एलिफेटिक ग्रुप देखने को मिलते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्सीम बोलते हैं। अब ये ऑक्सीम किसका है, ether of aryl alkyl ketone का। कहने का मतलब कि यहाँ पर भी हमें एराइल ग्रुप यानी कि एरोमेटिक रिंग सिस्टम भी देखने को मिलता है और एल्किल ग्रुप यानी कि कोई एलिफेटिक चेन भी देखने को मिलती है और साथ ही साथ ये ईथर ग्रुप भी हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा इसके structure में। तो अगर हम बेसिकली कहें तो ये एक बेंजीन भी कहा जा सकता है कि एक सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन है, जहाँ पर बेंजीन के पोजीशन नंबर वन पे हम लोग वन ई, वन ई क्या है, ई कॉन्फ़िगरेशन। जब डबल बॉन्ड्स होते हैं तो ई या जेड, जिसे सिस एंड ट्रांस भी हम लोग बोल सकते हैं। ई का मतलब होता है जब बड़े ग्रुप जो होते हैं अपोजिट डायरेक्शन में लगे हों, जैसे हम लोग ट्रांस भी बोल सकते हैं। इस कंडीशन में है N two methyl sorry amino ethyl and five methoxy pentaminodyl group जो है वो आपको देखने को मिलता है। ये है क्या, आइए इसके structure में देखते हैं तो और आसान हो जाएगा आपको समझने में। ये देखिए, ये है हमारे इस ड्रग का structure. अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें काफ़ी कुछ आ, समझने को आएगा। सबसे पहले हमको देखना है कि ऑक्सीम क्या होता है, तो सब मिटा दीजिए। यहाँ पर देखिए ये कार्बन और ये क्या आपको दिख रहा है, डबल बॉन्ड नाइट्रोजन। अगर इस पे OH ग्रुप लगा हो और एक यहाँ पे क्या हो जाएगा, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाता है। ये एक आर ग्रुप लगा हुआ है इस कार्बन पे और एक ये पूरा का पूरा एल्किल ग्रुप लगा हुआ है। एक क्या लगा हुआ है हमारा एल्किल ग्रुप और एक एराइल ग्रुप यानी कि एरोमेटिक रिंग सिस्टम लगी हुई है, और इस पे नंबर डबल बॉन्ड एन है और एक ओ है, ओ एच होता है, एच को रिप्लेस कर दिया गया, दूसरा ग्रुप लगा दिया गया। तो इस पूरे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीम बोलते हैं। अब ना ये ना ध्यान से देखिए, इस नाइट्रोजन पे जो OH था उसका एच हटा करके क्या लगा दिया गया है, two oxy ethyl amine. This is two oxy ethyl amine. दूसरे नंबर पे ऑक्सी ग्रुप लगा हुआ है, दो कार्बन की चेन है इसलिए एथाइल, और अमीनो ग्रुप लगा हुआ है इसलिए एथाइल अमीन इसको हम लोग बोल रहे हैं। इसका जो कॉन्फ़िगरेशन है इस सी डबल बॉन्ड एन का, ये डबल बॉन्ड जहां होता है वहीं पे सिस ट्रांस हमको देखने को मिलता है, और एक्सिम में ये ई कॉन्फ़िगरेशन में देखने को मिल रहा है। कहने का मतलब इस नाइट्रोजन पे ये बड़ा ग्रुप लगा हुआ है और यहाँ पर ये जो ये बड़ा ग्रुप लगा हुआ है ये अपोजिट डायरेक्शन में है, ये सेम डायरेक्शन में नहीं है, इसी का ये मतलब है। नेक्स्ट, इस कार्बन नंबर, अगर इस कार्बन को देखें तो इसके ऊपर यहाँ पे हमको एक ट्राईफ्लोरो मिथाइल फिनाइल देखने को मिल रहा है। ट्राईफ्लोरो मिथाइल ग्रुप कौन से पोजीशन पर लगा हुआ है, इसके फोर्थ पोजीशन पे, वन टू थ्री फोर, इसके फोर्थ पोजीशन में लगा हुआ है, इसीलिए इसे हम बोल रहे हैं फोर ट्राईफ्लोरो मिथाइल फिनाइल ग्रुप। और इस कार्बन को अगर ध्यान से देखें तो ये पांच कार्बन की चेन है और इस पे एक क्या लगा हुआ है, मिथॉक्सी ग्रुप लगा हुआ है। This is methoxy पांचवें नंबर पे, इसीलिए हम इसे क्या कह रहे हैं, five methoxy pent, pentylene diene amino group. This is, यहां तक इस, इस पूरे को एक साथ नाम किया, यहां से पूरे को एक साथ नाम किया टू ऑक्सी इथाइल अमीन, और ये पूरा एक साथ नाम लिया गया, क्या कहा गया, फाइव मिथॉक्सी, पांचवें नंबर पे मिथॉक्सी ग्रुप लगा हुआ है, पेंटाइलाइडीन अमीनो, ये this is amino.
डाई सॉरी इडीन जो D E N E N लिखा हुआ है, इसका मतलब है ये डबल बॉन्ड, ठीक है। तो ये हो गया हमारा structure, ये है फ्लोक्सामीन का structure. अब यही structure हमको यहाँ पे हमने लिख दिया है। तो यहाँ हम ये भी कह सकते हैं कि जो बेंजीन है इस पे फोर्थ पोजीशन पे हमें ये तो वन पोजीशन पे तो ये पूरा का पूरा जो ऑक्सीजन ग्रुप है वो देखने को मिल रहा है, और फोर्थ पोजीशन पे हमको ट्राईफ्लोरो मिथाइल ग्रुप देखने को मिल रहा है। और हम ये कह सकते हैं कि ये जो ड्रग है वो ट्राईफ्लोरो मिथाइल बेंजीन का एक डेरिवेटिव है। ये भी एक खास बात यहाँ पर आप इसमें बोल सकते हैं। आपने इसका structure देख ही लिया, ये आपका structure था ड्रग का। अब इसी structure से हम लोग आईयूपीएसी nomenclature भी लिख सकते हैं। तो इस ड्रग का जब आईयूपीएसी nomenclature लिखते हैं तो हम देख रहे हैं कि सेकंड पोजीशन पे यहाँ पर जो ऑक्सी एथाइलमीन है, ये two oxy ethylamine will be the parent name, और इसके टू के बाद डैश लगा दिया। अब इसमें क्या क्या लगा हुआ, ई कॉन्फ़िगरेशन के साथ five methoxy one four trifluoro methyl phenyl ये लगा हुआ है, और पेंट पेंटाइलिडाइन ये पूरी की पूरी की बात हो गई, amino that is amino and oxy ethyl amine. तो ये हो गया इसका आईयूपीएसी nomenclature. सेम इसी structure से हम लोगों ने इसका आईयूपीएसी nomenclature भी लिख दिया। अब बात करते हैं properties की। तो ये जो हमारा फ्लोक्सामीन है इसका आ, जो स्टेट होता है, फिजिकल स्टेट की बात करें तो ये सॉलिड फॉर्म में हमें देखने को मिलता है, या तो क्रिस्टल्स के रूप में देखने को मिलेगा आपको, या फिर फाइन पाउडर्स के रूप में आपको देखने को मिलेगा। फाइन क्रिस्टल्स या फाइन पाउडर के रूप में हमें देखने को मिलता है। कलर की बात करें तो जनरली ये वाइट कलर का, सफ़ेद रंग का होता है। किसी प्रकार की कोई ऑर्डर इसमें नहीं होती, यानी कि कोई तरीके की सुगंध दुर्गंध नहीं देखने को मिलती। टेस्ट की बात करें तो थोड़ा सा बिटर टेस्ट या कड़वा टेस्ट हमें देखने को मिलता है। मेल्टिंग पॉइंट जो है इसका 120 से 121 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो स्प्रिंगली सॉल्युबल होता है हमारे वाटर में, आराम से सॉल्युबल हो जाता है इथेनॉल में, क्लोरोफॉर्म में, और जनरली इनसॉल्युबल है यानी कि नहीं घुलता है डाई इथाइल ईथर में, यानी कि पानी, इथेनॉल, क्लोरोफॉर्म में तो घुल जाता है लेकिन डाई इथाइल ईथर में घुलता नहीं है। स्टोरेज की बात करें तो इसे हम लोग, इसे भी हमें well close air tight container के अंदर स्टोर करना पड़ता है। जबकि इसको जब आप स्टोर कर रहे होते हैं तो ऐसी जगह पे स्टोर करिए, ऐसे कंटेनर में स्टोर करिए जिसमें ह्यूमिडिटी ना पहुंचे, मॉइस्चर उसके अंदर ना जाए, साथ ही साथ वो लाइट या और चीज़ों से भी उसको प्रोटेक्ट करना है। और जो स्टोरेज है वो लगभग रूम टेम्परेचर 25 डिग्री के करीब में, 20 से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच में आप इसको स्टोर करेंगे तो काफ़ी दिन तक ये जो है स्टेबल बना रहता है। uses की बात करें तो बिल्कुल सेम uses है जैसा कि हमने आज की पहली ड्रग में देखा था sertraline में, बिल्कुल वैसे ही है यहाँ पे। और ये भी एक सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर है और एंटी डिप्रेसेंट के तरीके से यूज किया जाता है। और ठीक उसी तरीके से जैसे एंजाइटी डिसऑर्डर, यानी कि किसी को घबराहट हो रही है, किसी को सोचने से प्रॉब्लम आ रही है, कोई चीज़ बार बार सोच रहा है, तो ऐसे सभी प्रॉब्लम्स में, पैनिक अटैक्स में, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर्स में जैसा सेम sertraline वाले ही हमारे ये uses हैं, सेम उसी तरीके से ये ड्रग भी यूज़ की जाती है। काफ़ी अच्छे तरीके से इसका भी प्रयोग सेम एंटी डिप्रेसेंट एजेंट के रूप में किया जाता है। अब बात करते हैं फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस की।
तो Fluvoxamine की टैबलेट्स, Fluvoxamine के कैप्सूल्स, फ्लो, Fluvoxamine के इंजेक्शंस कुछ ही जगहों पर, जैसे यूएस फार्माकोपिया में हमें देखने को मिलेगा, और Fluvoxamine के मेल्टेट यानी इसका सॉल्ट फॉर्म बनाते हैं मेल्टेट से, उसके टैबलेट्स इत्यादि जो है वो डिफरेंट फार्माकोपियाज के हिसाब से मार्केट में आपको देखने को मिलते हैं। टैबलेट कैप्सूल के फॉर्म में जाना जनरली ये टैबलेट के रूप में देखने को मिलता है, कई बार कैप्सूल्स और इंजेक्शन के रूप में भी देखने को मार्केट में मिल सकता है। अब बात करते हैं मार्केटेड ब्रांड्स की या ब्रांड नेम्स की, जिस मार-, जिस नाम से ये मार्केट में हमें देखने को मिलता है। तो सबसे पहला है, कुछ बहुत सारे फेमस ब्रांड्स हैं बट मैं कुछ ब्रांड्स आपके सामने ला रहा हूँ। पहला है हमारा, अ, सोरेस्ट, जो कि टैबलेट के रूप में देखने को मिलता है, रैनबैक्सी फार्मास्यूटिकल्स इन्हें बनाते हैं। सन फार्मास्यूटिकल इन्हें फ्लुऑक्सिन के नाम से लेकर के आते हैं, जो कि टैबलेट के रूप में देखने को मिलता है। वो वोक्सामिन के नाम से टैबलेट के रूप में आती है, माइक्रो लैब्स इन्हें बनाते हैं। एबॉट इंडिया इन्हें, अ, रेविल लाइफ के नाम से मार्केट में लेके आते हैं, जो कि टैबलेट के रूप में देखने को मिलता है। फ्लेक्स के नाम से आती है टैबलेट के रूप में, जो कि इंटास फार्मास्यूटिकल्स बनाती हैं, और टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स इन्हें फ्लूवेट, अ, फ्लूवेटोर के नाम से लेकर के आते हैं, जो कि टैबलेट के रूप में आपको देखने को मिलता है। डोजेस की बात करें तो जनरली जब स्टार्टिंग डोज है वो 50 एम जी पर डे के हिसाब से किसी व्यक्ति को दी जाती है, लेकिन कंडीशन अगर किसी की ज़्यादा ख़राब है तो मैक्सिमम डोज जो हम लोग देते हैं वो काफ़ी अंतराल के बाद, मतलब कि 2-3 हफ्ते चलाने के बाद हम लोग जब बढ़ा देते हैं तो जो मैक्सिमम डोज है वो 300 एम जी पर डे के हिसाब से दी जा सकती है। इससे ज़्यादा डोज आप किसी को नहीं देते हैं। This is the maximum dose. तो ये था आज का हमारा टॉपिक, जहाँ पे हम लोगों ने दो एजेंट्स जो आपके एंटी डिप्रेसेंट एजेंट आपके सिलेबस में हैं, sertraline और Fluvoxamine, इन दोनों के बारे में जो कि आपके सिलेबस के हिसाब से जो जानकारी चाहिए होती है वो हमने आपको देने की कोशिश की। फिर भी अगर आपके कोई प्रश्न हैं, कोई आपके क्या नाम है, कोई प्रॉब्लम्स हैं, तो आप वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उनको हम लोग आंसर करने की कोशिश करेंगे। और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।